जय हिंद साथियों, PK pharma classes YouTube channel पर आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ जनरल मेडिसिन जो हमारे मेडिकल स्टोर पे या फिर हम प्रैक्टिस कर रहे हैं तो प्रैक्टिशनर को ज़रूरी है। तो उसी सीक्वेंस में हम एक और वीडियो लेकर आ रहे हैं और वो वीडियो है medicine for cough and anti allergic. तो कफ और एंटी एलर्जिक है कोई पेशेंट तो उसके लिए कौन कौन सी मेडिसिन हम मेनली यूज़ करते हैं उन सब के बारे में। तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको इस चीज़ के बारे में सब चीज़ नॉलेज हो जाए और आप अपनी मेडिकल स्टोर या फिर आप अगर प्रैक्टिशनर हो तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है वीडियो। तो आइए बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जैसे कि आप सभी को पता है कफ और एंटी एलर्जिक मेनली हर एक मौसम में ज़रूरी होती हैं। तो कफ की बात करें तो कफ दो या तीन टाइप से हम मान सकते हैं। दो दो टाइप मेनली दो टाइप से होता है। एक तो वेट कफ होता है और एक dry cough. तो वेट कफ के अंदर अपने क्या होता है, जो खांसी होती है तो उसके अंदर म्यूकस का सिक्रेशन भी होता है, तो म्यूकस आपका बाहर भी आता है। दूसरी खांसी होती है dry cough, जिसमें हमें सूखी खांसी होती है, हमें कफ नहीं आता। और एक टाइप होता है जिसमें हमें खांसी भी होती है लेकिन हमें ये कंफर्म नहीं होता है कि इसमें खांसी हमारे कफ के साथ में आ रही है या फिर सूखी खांसी है। तो उन सब के लिए यहाँ पे बात करेंगे हम। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं वेट कफ के लिए। तो वेट कफ के लिए जो cough syrup है मेनली हम टर्बुटालिन और ब्रोमोहेक्सिन एच सी एल की जो cough syrup आती है इसमें ये जेनरिक होता है, ठीक है। और इसकी जो भी ब्रांड नेम आती है वो ब्रांड नेम आप कोई सी भी परचेज कर सकते हैं। dry cough के लिए आप डेक्स्ट्रोमेथोर्फान एच सी एल और क्लोरफेनिरामाइन मैलेट सिरप यूज़ कर सकते हो। इसके ब्रांड नेम की बात करें तो ब्रांड आप कोई सी भी यूज़ कर सकते हो जो आपके नियरेस्ट मेडिकल स्टोर पर कम पैसे में जो आपको मिल रही है। रही बात जेनरिक की और इथिकल की, तो जेनरिक और इथिकल में हाँ थोड़ा बहुत फ़र्क होता है, लेकिन उनका जो यूज होता है और उनमें जो कंपोजिशन होता है उसमें भी कोई इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता। तो आप जेनरिक भी परचेज कर सकते हो, ठीक है। और एक मेडिसिन ऐसी आती है जिससे dry cough भी हमें लगता है और वेट कफ भी लगता है, तो उन दोनों का एक कॉम्बिनेशन आता है। तो उसके लिए हम dextromethorphan H C L, chlorpheniramine maleate, guaifenesin and ammonium chloride syrup ये भी हम परचेज कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो कंपोजिशन है ये सारे कंपोजिशन आपके ड्राई और वेट दोनों के लिए यूज होते हैं। तो अगर आपको सस्पेंस है कि मुझे dry cough है या फिर वेट कफ है तो और दोनों है या दोनों नहीं है, तो आप नॉर्मल अननोन जो सिरप है उसको आप यूज़ कर सकते हो। तो ये थी इनकी जेनरिक नेम के अकॉर्डिंग, ठीक है। बात करें इनके जो ब्रांड नेम है तो ब्रांड नेम में आप ग्लिंटस की यूज़ कर सकते हो, ग्लिंटस बी एम यूज़ कर सकते हो, ब्रोजिडेक्स यूज़ कर सकते हो। तो ये कुछ पर्टिकुलर ब्रांड नेम है और आप उनको भी देख सकते हो, क्योंकि ये ज़्यादातर मार्केट में अवेलेबल मिल जाती है आपको कहीं इनके मेडिकल स्टोर पे। तो आज की वीडियो में ये इतने इन्फॉर्मेशन। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और जो दोस्त चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर करें।